जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों रात का एक बजा है और हम लोग शुरू करेंगे आज stobbe condensation. बच्चों कोरोना का क्रूशियल टाइम चल रहा है, घर पे ही रुकिएगा, अपनी और अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा, घर से ही तैयारी कीजिए और हम लोग आपके लिए ऐसे ही बेहतर वीडियो लाते रहेंगे। This reaction is an example of nucleophilic addition. ध्यान रखिएगा, stobbe condensation न्यूक्लियोफिलिक एडिशन का एक एग्जाम्पल है। Carbonyl compounds react with dialkyl succinate in presence of strong base to yield alpha beta unsaturated half esters और alpha alkylidene succinic acid. जब भी आप किसी कार्बोनिल कंपाउंड को डाई एल्काइल सक्सीनेट एस्टर के साथ में स्ट्रॉन्ग बेस की प्रेजेंस में हीट कराएंगे तो आप पाएंगे कि आपका कार्बोनिल कंपाउंड जो है वो कन्वर्ट हो जाता है alpha beta unsaturated half ester में या फिर अल्फा एल्काइलिडीन सक्सीनिक एसिड में। And this reaction is known as Stobbe condensation. Clear हुआ? क्लियर नहीं भी हुआ होगा तो एग्जाम्पल से क्लियर करा के भेजेंगे आपको। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कार्बोनिल कंपाउंड को डाईइथाइल सक्सीनेट एस्टर के साथ में टर्शरी पोटेशियम ब्यूटॉक्साइड बेस की प्रेजेंस में हम लोग हीट कराते हैं और हीट कराने से ये कन्वर्ट हो जाता है alpha beta unsaturate half ester में। बच्चों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दो कार्बोक्सिलिक में से केवल एक ही कार्बोक्सिलिक एस्टर में कन्वर्ट हुआ है, इसलिए ये कहलाता है हमारा alpha beta unsaturate half ester या फिर alpha alkylidene succinic acid. Clear? Reaction proceeds via enolate anion intermediate. बच्चों ध्यान रखिएगा, stobbe condensation reaction के अंदर जो बनने वाला इंटरमीडिएट है वो होता है enolate anion. Hindered and no alpha H atom containing carbonyl compounds are found suitable substrate. आपने देखा कि यहां पे कार्बोनिल कंपाउंड को alpha beta unsaturated half ester में कन्वर्ट करते हैं, तो ऐसे कार्बोनिल कंपाउंड में अगर आप हिंडर्ड, यहां पे बल्कियर ग्रुप अगर लगे हैं, आर की जो वैल्यू है बच्चों, अगर वो बल्कियर ग्रुप होता है तो वो अच्छा सबस्ट्रेट माना जाता है stobbe condensation के लिए। दूसरी कंडीशन ये रहती है कि यहां पे जो आप एल्काइल ग्रुप लगा होगा उसके अंदर अल्फा एच एटम नहीं होना चाहिए। अगर आप उसके अंदर अल्फा एच एटम नहीं है तो भी वो अच्छा सबस्ट्रेट होता है stobbe condensation के लिए। सर क्या होगा कि अगर अल्फा एच हुआ तो बच्चों अगर आपके कार्बोनिल कंपाउंड में अल्फा एच होगा तो वहां पर एल्डोल कंडेंसेशन में आपके सबस्ट्रेट के वेस्ट होने के चांसेस होते हैं, जिससे आपका stobbe condensation प्रोडक्ट कम से कम बनेगा। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि stobbe condensation में एक अच्छा सबस्ट्रेट मोर हिंडर्ड होना चाहिए इट मींस उस पर बल्कियर ग्रुप लगे होने चाहिए और उसके पास अल्फा एच होने नहीं चाहिए। Alpha beta unsaturated carbonyls can also be used. बच्चों यहाँ पर जो आपका कार्बोनिल सबस्ट्रेट है इसमें आप alpha beta unsaturated carbonyl compound भी यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे बच्चों आपके मन मस्तिष्क में एक सवाल उठता है कि stobbe condensation क्यों पढ़नी चाहिए, कहाँ पे यूज होती है। तो आइए डिस्कस करते हैं applications of Stobbe condensation. It is extensively useful in synthesis of codeine, estrone, phenanthrene, tetralones etcetera. बच्चों ध्यान रखिएगा, stobbe condensation reaction का जो मेन यूज होता है वो कोडीन, एस्ट्रोन, फिनेंथ्रीन, टेट्रालोन डेरिवेटिव को बनाने में मेनली किया जाता है। बच्चों अब बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ stobbe condensation की, जहां पे हम लोगों को ये पता चलेगा कि रिएक्शन के अंदर कैसे भी कोई कार्बोनिल कंपाउंड कन्वर्ट हो जाता है alpha beta unsaturated half ester में। Step one, generation of enolate anion. बच्चों stobbe condensation चार स्टेप में होती है। पहले स्टेप में बनता है enolate anion इंटरमीडिएट। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपने डाई इथाइल सक्सीनेट एस्टर लिया हुआ है जिसको आप हीट कर रहे हैं बेस की प्रेजेंस में, और आप जानते हैं बेस को प्रोटॉन पसंद है। ये वाला जो कार्बन है ये एसिडिक इन नेचर होता है, जिसकी वजह से ये कार्बन और एच के बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को ले लेता है और यहां से हमारा बेस इस प्रोटॉन को अपने साथ ले जाता है क्योंकि बेस को प्रोटॉन पसंद है, और ये यहाँ पे अल्कोहल बना के बाहर निकल जाता है। जब ये इलेक्ट्रॉन हेटेरोलिटिक क्लीवेज होने के बाद कार्बन पे आ जाते हैं तो कार्बन पे माइनस चार्ज आएगा बच्चों, और ये हमारा कहलाता है कार्बेनायन। आप देख सकते हैं कार्बेनायन के एडजेसेंट पोजीशन पे हमारा कार्बोनिल ग्रुप लगा है। ये जो आप देख रहे हैं minus charge, this is the part of conjugation, और कॉन्जुगेशन होने की वजह से यहाँ पे कार्बेनायन जो है वो कन्वर्ट हो जाता है enolate anion में। ये हमारा enolate anion कहलाता है। और बच्चों they are in rapid conjugation और रेजोनेंस, ये यहाँ पे एक दूसरे में कन्वर्ट होते रहते हैं कुछ इस तरीके से। क्लियर है? तो रिएक्शन के अंदर आप कार्बेनायन से अटैक दिखाएं या इनोलेट से अटैक दिखाएं, बात एक ही है। Step two, attack of enolate anion to carbonyl carbon to give adduct that is alkoxide ion. तो बच्चों ये हमारा सबस्ट्रेट है। यहाँ पे आप जानते हैं oxygen being electronegative pi electron को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। यहाँ से हमारा जो पहले स्टेप में बना हुआ था enolate anion या कार्बेनायन, वो इस कार्बन पे अटैक करेगा, जिसकी वजह से ये कार्बोनिल कार्बन और इस वाले कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड बन जाएगा। यहाँ बॉन्ड सिंगल होगा, ओ पे माइनस चार्ज आएगा और आपको कुछ ऐसे एल्कोक्साइड एनायन इंटरमीडिएट बनता हुआ दिखाई पड़ेगा। क्या ये आपको क्लियर है? Step three, cyclization of alkoxide to give gamma lactone. बच्चों स्टेप टू में जो हमारा एल्कोक्साइड एनायन बना था वो साइक्लाइज होके बन जाता है गामा लैक्टोन। तो देखते हैं कैसे हमारा बना एल्कोक्साइड से गामा लैक्टोन।
तो बच्चों ये है हमारा स्टेप टू में बना हुआ एल्कोक्साइड एनायन। क्लियर है आपको? अभी आपने ऊपर देखा था बच्चों, यहाँ पे जो कार्बोनिल ग्रुप है यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट ऐसे होता है कि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और यहाँ से ये वाला ऑक्सीजन इस कार्बोनिल कार्बन के साथ में बॉन्डिंग करता है, जिसकी वजह से एक रिंग बनता है फाइव मेंबर्ड। आप देख सकते हैं ये ऑक्सीजन और इस कार्बन के बीच बॉन्ड बना है, ओ निगेटिव हो जाएगा, single bond O C two H five कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। तो फिर से हमारा एक साइक्लिक एल्कोक्साइड बन गया है, आप देख पा रहे हैं। और यहाँ पे ये हमारा गुड लिविंग ग्रुप होता है बच्चों, कोई भी एल्कोक्सी ग्रुप जो है वो गुड लिविंग ग्रुप होता है। और यहाँ से ये बॉन्ड कुछ ऐसे टूटता है जिसकी वजह से एल्कोक्साइड आयन बाहर निकल जाता है और हमारा एक साइक्लिक एस्टर बनता है। सर ध्यान रखिएगा, लैक्टोन जो होते हैं दे आर साइक्लिक एस्टर. यहाँ पे आप देख पा रहे हैं साइक्लिक एस्टर जो होते हैं वो लैक्टोन कहलाते हैं। और पांच एटम वाली जो रिंग होती है साइक्लिक एस्टर की वो कहलाती है गामा लैक्टोन। नेमिंग करने के लिए आपको ध्यान रखना है कि जो आपका एस्टर लिंकेज है उससे अगले कार्बन से आप शुरू करते हैं अल्फा, ये हमारा बीटा और बच्चों ये है हमारा गामा। तो आप देख रहे हैं फाइव मेंबर साइक्लिक एस्टर बना एल्कोक्साइड आयन के साइक्लाइज होने के बाद, और वहां पर यह कहलाएगा हमारा gamma lactone. Step four, base catalyse ring opening of gamma lactone followed by acidic hydrolysis. बच्चों स्टेप फोर में जो बना हुआ हमारा गामा लैक्टोन होता है वो बेस की प्रेजेंस में रिंग खुल जाती है, ओपन हो जाती है और बाद में उसका हाइड्रोलिसिस होता है, जिससे हमको मिलता है alpha beta unsaturate half ester. बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा गामा लैक्टोन है। गामा लैक्टोन में ये वाला कार्बन जो एसिडिक होगा क्योंकि इससे अगले कार्बन पे एस्टर लिंकेज लगा हुआ है और आप जानते हैं बेस को प्रोटॉन पसंद है, तो यहाँ से ये बॉन्ड हेट्रोलिटिक क्लीवेज के थ्रू टूट जाएगा और बेस इसको निकलने में, प्रोटॉन को निकालने में मदद करेगा। क्लियर है आपको? तो माइनस टर्शरी ब्यूटोक्साइड कन्वर्ट हो जाएगा टर्शरी ब्यूटेनॉल में। क्लियर बच्चों? देखिए ये हमारा कार्बन आयन बन गया है। अब ये आपकी रिंग जो होती है अनस्टेबल हो जाती है और इजीली यहां से ये बहुत जल्दी कुछ इस तरीके से खुलती है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये रिंग क्लीवेज होगा और लैक्टोन रिंग जो है वो खुल जाएगी या टूट जाएगी। तो देखिए R R C bond double हो जाएगा, C C O two C two H five, clear है। उसके बाद single bond C H two C double bond O O minus. देखिए बच्चों ये बन गया है हमारा half ester of carboxylate anion. Clear है, आप देख पा रहे हैं। अब इसका अगर आप हाइड्रोलिसिस करेंगे तो ये जो कार्बोक्सिलेट एनायन है that will be converted into carboxylic acid. ये देखिए बच्चों आपका बन गया है Alpha beta unsaturate half ester. Clear हुआ? तो बच्चों ये थी मैकेनिज्म ऑफ stobbe condensation. चार स्टेप में हुई। पहले स्टेप में बना enolate anion, दूसरे स्टेप में बना एल्कोक्साइड आयन, तीसरे स्टेप में बना गामा लैक्टोन और चौथे स्टेप में गामा लैक्टोन की रिंग खुल गई, टूट गई और मिल गया हमको alpha beta unsaturated half ester. अब आपके लिए लाए हैं तोहफा, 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 और आप जानते हैं तोहफे का मतलब क्या होता है, प्रैक्टिस प्रॉब्लम। तो बच्चों ये दो क्वेश्चन है stobbe condensation से, आप देख सकते हैं दोनों कार्बोनिल कंपाउंड है। ये हमारा डाईइथाइल सक्सीनेट एस्टर है, ये हमारा बेस की प्रेजेंस में हम लोग उसको ट्रीट करा रहे हैं। बस आपको ये बताना है कि प्रोडक्ट क्या होगा। आप अपने आंसर जो है वो कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम आई तो हमको पूछ भी सकते हैं। Thanks for watching.